हेलो बच्चों, आज मैं आपको कक्षा छठी, जिसका विषय है गणित, इसकी वर्कशीट नंबर 28 समझाऊंगी, जिसकी डेट है मेरे पास 31 दिसंबर 2020। आज की वर्कशीट में हम प्रायोगिक ज्यामिति इसके बारे में करेंगे, जिसमें हम सीखेंगे वृत्त, इसको बनाते कैसे हैं और इसके कितने भाग हैं। ठीक है, चलिए पहले भाग देखते हैं। वृत्त के भाग केंद्र, त्रिज्या और व्यास। ठीक है, ये होते क्या क्या है देखो, अगर आपने एक यहाँ पर वृत्त बनाया तो ये है आपका केंद्र। ठीक है, वृत्त का केंद्र वह बिंदु है जो वृत्त पर स्थित बिंदुओं के समान दूरी पर होता है। बिंदु Q वृत्त का केंद्र है, जैसे कि यहाँ पर है, आप इसे Q ले लो। अब वृत्त पे आप कितने भी बिंदु बना लो, ठीक है, अब इससे ये जो दूरी है, ये जो दूरी है, ये सब समान है, एक जितनी है, एक जैसी दूरियां ये सब। अगर ये पांच है तो ये भी पांच है, ये भी पांच है, ये भी पांच है, ये भी पांच है, और जितनी मर्जी खींच लो, ठीक है, सब समान दूरी पर होती है। ठीक है, त्रिज्या क्या होती है? त्रिज्या वह रेखा खंड है जो वृत्त के केंद्र को वृत्त पर स्थित किसी बिंदु से जोड़ती है। क्यू आर वृत्त की त्रिज्या है। देखो फिर से एक वृत्त मैं यहाँ पर बना देती हूँ। अब जो ये वृत्त के जो वृत्त के ऊपर जो बिंदु होती है और केंद्र से जो बिंदु को रेखाखंड जोड़ती है, इसको बोलते हैं त्रिज्या। ठीक है, जैसा कि आप इसमें देख रहे हो, ये रही आपकी क्यू आर, ये एक त्रिज्या है। उसी तरीके से क्यू बी ये एक त्रिज्या है, उसी तरीके से क्यू ए ये एक त्रिज्या है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। आगे है व्यास, वह रेखाखंड जो वृत्त पर स्थित दो बिंदुओं को जोड़ती है। अब वृत्त पर दो बिंदु बना लो, एक बिंदु यहाँ बना ली, एक बिंदु यहाँ बना ली, उन दोनों बिंदु को जोड़ती है, लेकिन अब वृत्त के केंद्र से होकर गुजरती है। कहां से? केंद्र से पास होकर जाएगी। तो इस रेखाखंड को हम क्या बोलते हैं? व्यास। ऐसी एक बिंदु ये रही, एक बिंदु ये रही, रेखाखंड से पास होकर गई तो ये भी क्या बन गई? व्यास। ठीक है, तो वृत्त के भाग आपको समझ में आ गए। चलिए आगे देखते हैं। अब यहाँ पर कह रहा है कि वृत्त बनता कैसे है, उसकी रचना करना आपको बता रखा है। तो प्रकार की सहायता से पांच सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त बनाइए। तो देखिए आपको प्रकार से वृत्त कैसे बनाना होगा, एक केंद्र लेना है आपको। अब प्रकार को खोलना है पांच सेंटीमीटर का, ठीक है, प्रकार में पेंसिल को लगा के उसके बाद खोलना है। अब प्रकार का जो नुकीला वाला जो हिस्सा होता है वो इस केंद्र पे रखना है, ओ पे, और एक वृत्त बना लेना है बस, और इसको यहाँ नाम दे देना है पांच सेंटीमीटर। ठीक है, इसकी मैंने पूरी एक वीडियो बना रखी है जिसमें मैंने आपको ये बता रखा है कि वृत्त को कैसे बनाया जाता है। बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप मैंने कॉपी पे प्रकार से ही बनाया हुआ है। ठीक है, उस वीडियो का जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप वहां से वो वीडियो जरूर देखिएगा ताकि आपको पता चल जाए कि वृत्त बनाया कैसे जाता है। ठीक है ना, चलिए उसके बाद यहाँ पर ये इसके रचना के पद लिखे कि आपने कैसे कैसे वृत्त को बनाया। ठीक है, अब आता है उदाहरण दो। इसमें कह रहा है केंद्र सी, केंद्र को क्या लेना है, सी लेना है आपकी। तो जो आप यहाँ पर वृत्त बनाओगे ना, जैसे आपने पहले में समझ के बनाया, उस वीडियो से देख के आपने समझ लिया, पहले में वृत्त बनाया, ऐसी दूसरे में वृत्त बनाओगे 4.5 सेमी का, पर इसके केंद्र को नाम दोगे आप सी, क्योंकि उसमें लिखा हुआ है आपको सी देना है, ठीक है। का एक वृत्त बनाइए, बिंदु पी क्यू आर इस प्रकार अंकित करें। अब आपको इसमें पी क्यू आर दिखानी है, बिंदु पी वृत्त के आंतरिक भाग में स्थित है, मतलब पी जो बिंदु है वो वृत्त के अंदर है, तो कहीं पर भी दिखा दो पी। क्यू वृत्त पर स्थित है तो क्यू जो है वो वृत्त पर स्थित है, और आर वृत्त के बाहरी भाग में स्थित है तो आर वृत्त के बाहर है, तो कहीं पर भी यहाँ पर मेन है ये बिंदु। देखो ये बिंदु मैंने वृत्त पे बनाई है तो क्यू मतलब वृत्त पे है, ये बिंदु वृत्त के अंदर बनाई है तो पी मतलब वृत्त के अंदर है, और ये बाहर बनाई है तो बाहर है, ठीक है। और ये उसके रचना के पद लिखे हुए हैं, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब क्वेश्चन नंबर वन में कह रहे हैं प्रकार की सहायता से तीन सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त बनाइए। वही आपको वृत्त बनाना है और रचना के पद लिखने हैं। रचना के पद मैंने यहाँ लिख दिए। वृत्त कैसे बनाओगे आप, वही उसी वीडियो की हेल्प से बना लेना। एक केंद्र लेना, ठीक है, और तीन सेंटीमीटर का यहाँ पर वृत्त बना देना, जिसको आप यहाँ ओ नाम दे देना, यहाँ ए दे देना, ठीक है। चलिए सेकंड वाला देखते हैं। यहाँ है एक ही केंद्र ओ लेकर तीन सेंटीमीटर और 5.5 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले दो वृत्त बनाइए। देखो अब यहाँ आपको दो वृत्त बनाने हैं, पर केंद्र एक ही होना चाहिए, ठीक है। कैसे बनाएंगे देखो, यहाँ मैं बनाती हूँ। पहले मैंने एक केंद्र लिया ओ, इससे मैंने एक वृत्त बना लिया तीन सेंटीमीटर का, तो त्रिज्या मैंने तीन सेंटीमीटर की खोली होगी, ठीक है, और एक वृत्त बना लिया। अब दोबारा मैंने क्या किया, प्रकार खोला 5.5 सेंटीमीटर का, ठीक है। अब रखा उसका जो प्रकार का नुकीला हिस्सा है ना, उसको मैंने ओ पे ही रखा है, ओ पे ही रखा हुआ है वो, ठीक है, नुकीला हिस्सा। अब आपका प्रकार कितना खुला हुआ है, 5.5 खुला हुआ है, ओ पे रखा और एक और वृत्त बना लिया, तो वो कुछ ऐसा बन के आ जाएगा। इनको बोलते हैं संकेंद्रीय वृत्त। ये वो वृत्त होते हैं जिनके जो केंद्र है वो एक ही होते हैं, ठीक है। और आप यहाँ को इसको एक्सटेंड कर दो, यहाँ लिख देना 5.5, ठीक है। तो ये था आपके पास प्रश्न दो। वृत्त आप यहाँ इसे प्रकार से ही बनाना, रचना के बाद मैंने यहाँ पर लिखे हुए, ठीक है ना। चलिए अब प्रश्न तीन देखते हैं। इसमें एक वृत्त बनाइए और बिंदु एक्स वाई जेड इस प्रकार अंकित कीजिए कि एक्स वृत्त पर स्थित हो, वाई वृत्त के आंतरिक भाग में स्थित हो और जेड वृत्त के बाहरी भाग में स्थित हो, जैसे अभी हमने एक उदाहरण किया है। तो अब इसमें वृत्त की त्रिज्या नहीं लिखी, तो आप कितनी भी त्रिज्या का क्या करना, एक वृत्त बना लेना, ज्यादा छोटा मत बनाना, थोड़ा सही सा बनाना, ठीक है। आप कह रहे हैं जो x है वो वृत्त के ऊपर स्थित है, वृत्त पर, तो x यहाँ पर कर दिया, ये बिंदु वृत्त के ऊपर बनाई और x लिख दिया। X आप बाहर भी लिख सकते हो और अंदर भी लिख सकते हो, बस ये बिंदु वृत्त के ऊपर होनी चाहिए, ठीक है। Y जो है वृत्त के आंतरिक भाग में, मतलब अंदर है, तो मैंने यहाँ लिख दिया, आप कहीं पर भी लिख सकते हो। और Z जो है वो वृत्त के बाहर है।
ज्यादा दूर मत लिख देना वृत्त से, थोड़ा सा पास ही लिखना, ठीक है। तो ये आ गया आपका जेड, ठीक है। और ये रहे उसके रचना के पद। तो ये आपको जो वृत्त बनाना है ना, कितनी भी त्रिज्या का बनाना है, लेकिन आप बनाना प्रकार से ही, ठीक है ना। तो ये थे आपके आज की आसान सी worksheet, worksheet नंबर 28। अब worksheet नंबर 29 जो है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.